Hello everyone, once more you are most welcome on my YouTube channel. आप सभी का हमारे इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज जो मैथ में कॉन्सेप्ट लेकर हम आए हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है। आप थोड़ा सा वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिएगा। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। So guys, first of all आपको थोड़ा सा पेशेंस रख के वीडियो के लास्ट तक बने रहना है। आप देखिए, आप अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की, चाहे वो छोटा एग्ज़ाम हो चाहे वो बड़ा एग्ज़ाम हो, कोई एग्ज़ाम की अगर तैयारी कर रहे हो तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए होगा। देखिए क्या है, कह रहा कि find the area of the circular path. अभी मैं ये बताता हूँ कि इसमें दो कंडीशन है। मैं इसमें ये बताऊँगा कि किसी सर्कुलर पाथ की अगर एरिया निकालनी हो तो दो कंडीशन है कि when the path is outside और दूसरा है कि when the path is inside. जैसे पहले मैं बता देता हूँ, फिर मैं इस पर क्वेश्चन बताता हूँ। जैसे मैं आपसे कहूँ कि एक सर्कुलर पार्क है, मान लीजिए ये क्या है, सर्कुलर पार्क है। ध्यान से समझिएगा, बहुत आराम से समझिएगा। और देखा होगा आपने सर्कुलर पार्क के आउटसाइड में इक्वल ब्रेथ का आपका एक कोई रास्ता है। अगर ना भी लग रहा तो मान लीजिएगा ये रास्ता है। आपसे ये पूछा जाए कि इस रास्ते का ये जो पाथ बन रहा है इसकी एरिया निकालनी हो तो आप इसकी एरिया कैसे निकालेंगे, उसी का मैं शॉर्टकट मेथड बताऊंगा। अगर बाई the way मान लीजिए मैं आपसे कहूं कि इसकी रेडियस दी हुई है आर और ये जो दिया हुआ है ब्रेथ जो दिया हुआ है ये मान ले रहे हैं ई एक्स, इसको मान ले रहे हैं आर, इसको मान ले रहे हैं ई एक्स, मतलब ये रास्ते का जो चौड़ाई है वो एक्स है और जो रेडियस ऑफ the park है वो कितना है, आर है। अगर ऐसा कुछ दिया है, ये क्वेश्चन में दिया रहेगा, अभी मैं इसका एग्जांपल लेके बताऊंगा। तो अगर आपसे पूछे, और देख रहे हैं रास्ता क्या है, रास्ता आपका आउटसाइड है, मतलब पार्क ये अंदर है, रास्ता बाहर से बना हुआ है। तो अगर आपसे पूछे कि एरिया ऑफ पाथ इसमें जो होगा, एरिया ऑफ पाथ वो क्या होगा, बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत सिंपल है। क्या करेंगे, एक्स कर देंगे, पाई कर देंगे, इन ब्रैकेट टू आर करेंगे और प्लस ई एक्स कर देंगे। सारी वैल्यू पता है, इसी में पुट कर देंगे, आंसर आपका आ जाएगा। अब कैसे मैं बताता हूँ। जैसे अगर हम आपसे ये कहें कि मान लीजिए हमारे पास सेवन मीटर का कोई हमारे पास एक पार्क है, मान लीजिए सेवन मीटर रेडियस का पार्क है, इसके आउटसाइड में हम ये मान ले रहे हैं कि 1.4, थोड़ा हम वैल्यू ऐसी वैल्यू लिए हैं जो आराम से कैंसिल हो जाए, वन पॉइंट, सॉरी यार ऐसे लिख देते हैं, यहाँ नहीं, यहाँ लिखते हैं 1.4 मीटर का मान लीजिए ये रास्ता है ये, और आपसे पूछे कि इस रास्ते का ये जो बन रहा है ये पाथ, इसका आप एरिया बताइए। सेवन मीटर का क्या है, पार्क है, ये पार्क है, और 1.4 मीटर का ये देख रहे हैं, ये क्या है आपका एक सर्कुलर पाथ है। अब इसकी एरिया पूछता है, अगर आपको ये याद है तो आप डायरेक्ट इसी में पुट करिए, आंसर आ जाएगा। तो अगर यहाँ एरिया पूछें क्या होगा, तो आप सिंपल सी बात है, यक्स का मतलब होता है ये जो ब्रेथ है आप उसको रख दीजिए, मतलब 1.4, ये पॉइंट में 1.4 और इंटू लगा दीजिए, पाई की वैल्यू कितना होता है, ये होता है twenty two by seven, bracket में टू इंटू are का मतलब कितना है बता दीजिए सेवन, और प्लस एक्स का मतलब कितना है 1.4 है। आप ध्यान से समझ रहे हैं। अब ये देख रहे हैं ये पॉइंट टू बार में कैंसिल हो जाएगा और यहाँ आ जाएगा कितना, यहाँ आ जाएगा 4.4 जब दो का मल्टीप्लाई करेंगे, और इंटू यहाँ देख रहे हैं कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा कितना चौदह, चौदह में अगर सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन में ये जोड़ेंगे कितना जाएगा फिफ्टीन पॉइंट कितना जाएगा फोर। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लीजिए, मल्टीप्लाई करने के बाद जो आएगा वही आंसर हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई आप करेंगे, थोड़ा सा मल्टीप्लाई यहाँ साइड में कर देते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। ये हो गया कितना, चार चौके सोलह, चार पंचे बीस, एक इक्कीस, ये छः हो जाएगा, ये कितना आ जाएगा चार चौके सोलह, चार पंचे बीस, एक इक्कीस, सो सेम वही आ जाएगा। तो six seven seven six, decimal कहाँ लग जाएगा दो, मतलब sixty seven point six seven, अगर ये मीटर में तो मीटर स्क्वायर देख रहे हैं, इसकी एरिया पता चल गई। मेरे कहने का मतलब ये हुआ कि आप अगर इस तरीके के आता है क्वेश्चन तो आप डायरेक्ट इस फार्मूले में पुट करके आप वैल्यू क्या कर, कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे सिर्फ ये बात ध्यान देने की कितना जल्दी आप कैलकुलेशन को कर ले जाते हैं। ये बात था कब कि जब जो आपका पाथ है ये आउटसाइड ऑफ the park हो। अब हम थोड़ा सा आपको दूसरा बता देते हैं। देखिए अगर मान लीजिए इसी में अब ये जो पाथ बन रहा है वो इनसाइड हो, मान ले रहे हैं हम ये आर रेडियस का कोई क्या है, एक पार्क है आर रेडियस का, और इसके अंदर हम मान ले रहे हैं यक्स ब्रेथ का कोई रास्ता, ये इनसाइड बना हुआ है और ये रेडियस पूरी कितनी दी हुई है आपकी आर दी हुई है। अब अगर आपसे पूछे कि एरिया ऑफ the path क्या होगा, इसकी एरिया, इस रास्ते का क्षेत्रफल क्या होगा, तो यहाँ जो एरिया ऑफ the path होगा, एरिया ऑफ the path वो कितना होगा, ध्यान से समझिएगा, कुछ नहीं करना, एक्स पाई सब कुछ वही रहेगा, बस खाली थोड़ा सा आपको चेंज करना है, टू are और यहाँ माइनस कर देंगे एक्स, क्या कर देंगे माइनस एक्स। देखिए यहाँ जो हमने ऊपर मैं बताया हूँ, यहाँ थोड़ा सा देखिएगा, यहाँ देखिए टू आर प्लस एक्स है और यहाँ देखिए टू आर माइनस एक्स है, बाकी सब सेम है। ऐसा कब होगा, जब रास्ता इनसाइड हो, रास्ता अंदर बना हो, तब आप ये फार्मूला लगाएंगे। इस पे एग्जांपल देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इस एग्जांपल से आप समझ गए होंगे एक्स की वैल्यू क्या है, आर की वैल्यू क्या है, डायरेक्ट इसमें पुट करेंगे तो आपको एरिया इसका पता चल जाएगा। तो आप देख रहे हैं अगर ऐसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में कि find the area of circular path, तो इसके लिए मैंने जो दो चीज़ें आपको बताई उसको आपको ध्यान देना है, कब, when the path is outside और दूसरा when the path is inside. Outside के लिए बस ध्यान देना है, यहाँ प्लस है और इनसाइड के लिए यहाँ पे क्या है माइनस, यही बात आपको ध्यान देनी है, ठीक है।
तो चलिए I think आप इस बात को समझ रहे होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको एक नए कॉन्सेप्ट के साथ फिर मिलेंगे। और हाँ, एक चीज़ मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे साथ जुड़ रहे हैं तो प्लीज़ आप जाके प्लेलिस्ट में देखिएगा, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन जो short tricks बेस्ड है मैंने डिस्कशन किया है। हाँ, मैंने उसमें कोई लॉन्ग मेथड नहीं बताया है, मैं ऑलरेडी बता रहा हूँ कि लॉन्ग मेथड देखने के लिए प्लेलिस्ट में जाइएगा तो वहाँ पे आपको लॉन्ग मेथड भी मिलेगा, क्योंकि उसका अलग मैंने रिकॉर्डिंग बोर्ड पे किया है, ये तो मैं कॉपी पे कर रहा हूँ, मेरा बोर्ड पे भी मैंने पढ़ाया, तो उस रिकॉर्डिंग में आप देखेंगे तो आपको वहाँ से मिलेगा। और दोस्तों अगर आप नए हैं, आप कोई एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो प्लीज़ इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। सारे short tricks वीडियो आप देख डालिए, आपके लिए बहुत बेनिफिट होगा। आप उसको जब एक बार सीख लेंगे और देखेंगे जब उसका एप्लीकेशन आप किसी भी एग्ज़ाम में क्या करेंगे तो फिर आपको वहाँ पे इसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा समझ में आएगा, क्योंकि अभी ऐसे नहीं समझ में आएगा। जब सारे जो मैंने वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे नंबरिंग करके मैंने पूरे प्लेलिस्ट में डाला है, वहाँ से जब आप देखेंगे तब ज़्यादा से ज़्यादा आपको इसका एडवांटेज मिलेगा। आप किसी भी एग्ज़ाम में तैयारी कर रहे हैं और फिर आपका जो टाइम है, जो आप टाइम सेव करेंगे, इसके हेल्प से आपका टाइम बहुत सेव होगा, क्योंकि इस सबको बनाने में बहुत मेहनत करना पड़ता है, बहुत सर्च करना पड़ता है, खुद खुद देखना पड़ता है, उसके बाद फिर आप लोग को बताना पड़ता है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं एक नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much.